Good morning all of you, how are you? Yes, देखिए बेटा, आज हम क्या करने जा रहे हैं, क्लास फोर्थ से lesson एट Mitha pahar पढ़ने जा रहे हैं। सबसे पहले देखिए आपको इस लेसन में क्या सीखने को मिलेगा कि एकता से हमें हर काम करना चाहिए और हमें मिलजुल कर एकता के साथ रहना चाहिए। चलिए अब हम इसको स्टार्ट करते हैं। चलिए देखिए क्या लिखा है। एक थी चींटी, चींटियों की रानी। एक रानी चींटी होती है और बहुत ही परिश्रमी थी, मीन्स मेहनती थी। वह एक बिल में रहती थी, उसके साथ और भी चींटियाँ रहती थीं। सभी चींटियाँ मिलजुल कर रहती और खूब काम करती। एक दिन रानी चींटी अपने बिल से बाहर निकली। वहाँ दो बिल्लियाँ आपस में लड़ रही थीं। रानी चींटी ने उनसे पूछा, तुम क्यों लड़ रही हो? देखिए रानी चींटी अपने बिल से बाहर निकलती है तो दो बिल्लियाँ उसे लड़ती हुई दिखती हैं और वो उनसे पूछती है कि आप क्यों लड़ रही हैं? तो काली बिल्ली बोलती है कि देखो यह है रोटी मुझे चाहिए। भूरी बिल्ली बोली, पहले रोटी मैंने देखी है इसलिए रोटी मेरी है। मीन्स वो एक रोटी पे, रोटी के ऊपर लड़ रही हैं, रोटी के लिए लड़ाई कर रही हैं। अब यहाँ पर काली बिल्ली बोली, देखने से क्या होता है, रोटी को उठाया तो मैंने था इसलिए रोटी मेरी है। चींटी ने कहा, अब ये दोनों रोटी के लिए लड़ रही हैं। इस पर चींटी बोलती है, अरे अरे लड़ना झगड़ना ठीक नहीं होता, मिल बांट कर रोटी खा लो। चींटी ने सही सलाह दी कि मिल बांट कर तुम दोनों रोटी खा लो। भूरी बिल्ली गुस्से से बोली, तुम्हारे कहने से क्या होता है, अभी ये रोटी मेरी है तो मेरी है, तुम चली जाओ, चली जाओ यहाँ से। रानी चींटी आगे चली गई। इतने में अब देखो क्या हुआ, उसने तो सही सलाह दी थी रानी चींटी ने, पर बिल्ली जो दोनों बिल्ली थी उनको सही सलाह नहीं लगी। पर क्या होता है, इतने में एक बंदर आया और उसकी रोटी उन दोनों से के रोटी जो जिस पे वो लड़ रही थी वो छीन कर ले गया। दोनों बिल्लियाँ देखती रह गईं। उधर चलते चलते रानी चींटी को एक बर्फ़ी का टुकड़ा मिला। वह फौरन वह फौरन भागकर गई और बहुत सी चींटियों को बुलाकर बुला लाई। सभी चींटियाँ पंक्ति बनाकर एक दूसरे के पीछे चलने लगी। अब देखो उनमें कितनी एकता थी कि रानी चींटी फटाफट चींटियों को बुला के लेके आई और सब पंक्ति में लाइन बनाकर एक दूसरे के पीछे चलने लगी। आगे आगे रानी चींटी चलती और पीछे पीछे सभी चींटियाँ चलती। शीघ्र ही उन शीघ्र ही सब उस मीठे पहाड़ के पास पहुँच गईं। Mitha pahar मीन्स जो बर्फ़ी का जो टुकड़ा है उसे Mitha pahar बताया गया है। रानी चींटी बोली, बहनों आज हम मीठे पहाड़ की खूब दावत करेंगे। दावत करना होता है भोज करना, एक साथ इकट्ठे होके जब बहुत सारे लोग।